नमस्कार MP Live में आपका स्वागत है, मैं हूँ आपके साथ आकाश, सोनी और खबरों की शुरुआत करने से पहला इन अज़र डाल लेते हैं MP तक की हेडलाइन्स पर मुख्यमंतरी शुरा सिंग चौहान ने की रेल बजट की सराना, रेल ववस्ता में दूरगामी सुधार लाने वाला बजट मुख्य सचीव ने विजे कलेक्टर्स को निर्देश मौसमी रोगों से पूरी मुस्तैदी से बचाये जनता को और अब खबरें विस्तार से मुख्यमंतरी शुरा सिंग चौहान ने कहा है कि रेल मंतरी सुरेश प्रभू ने संतुलित और रेल ववस्ता में दूरगामी सुधार लाने वाला बजट प्रस्तुत किया है शुरा सिंग चौहान ने कहा कि रेल मंत्री ने अगले पाच वर्ष में रेलवे सुरक्षा तता अधुसर अन्रक्षना में 8,56,020 करोर रुपए निवेश का लक्ष रखा है इससे ना केवल रेलवे विवस्ता सूद्रा तता सुविदा युक्त होगी बलकि देश के अधुसर विवस्ता में भी सुधार होगा मुक्य मंत्री ने कहा कि रेल हमारी परिवहन विवस्ता का सबसे प्रमुक अंग है रेलवे वैस्ता को मजबूत और सुविदा संपन बनाने के बारे में लंबे समय से विचार चल रहा था मैं देश के रेल मंत्री सुजेस प्रवाकर प्रभू को बधाई देता हूँ कि उन्होंने रेलवे को गतिशील करने और आम यात्रियों को सुविदा देने वाला बजट प्रस्तुत किया लगतार उन्नत हो रहा है तकनीक से विध्यारती और वैग्यानिक अपडेट रहे उच्च एवं तकनीकी शिक्षा मंत्री अमा शंकर गुपता ने यह बाद तीन दिवसी राष्टी तकनीकी प्रदर्शनी और सम्मेलन अविश्कार में आई फैस 2015 की शुभारम समारों में कही सूचना प्रद्वग्यकिये और परिवयन मंत्री भूपेंद्र सिंग ने कहा कि प्रयास तब तक करें जब तक कि आसफलता को सफलता में नहीं बदल दे प्रदेश में लक्षित सार्वजनी क्वित्रन प्रणाली में मार्च महा में भुकताओं को प्रती परिवार एक किलो अतरिक शक्कर दी जाएगी यह ववस्ता खाद्य नागरिक आपूर्ती विभाग ने मार्च महा में तिवहारों को देखते हुए की है विबाग ने मार्च मा के लिए शक्कर का आवंटन भी जारी किया है प्रदेश में एक करों सत्रा लाग सत्र हजार सत्यासी पात्र परिवार हैं जो पीडियास के दायरे में आते हैं इनमें अंते हुदाय अन्य योजना के 14,15,303 और 2,56,76 परिवार हैं मुख्य शत्रीव एंटोनी डिसा ने प्रदेश के सभी कलेक्टर्स को मौसमी रोगों से जनता को बचाने के लिए पूरी मुस्तहदी से मैदानी अमले को सक्री रखने के नर्देश दिये हैं राजी के प्रते ग्राम में CUG SIM के जरिये जिला एवं राज मुख्याले से IDSB के माध्यम से राज सूचना प्रवंदन की प्रक्रिया से ग्रामी शेत्रों में जानकारी संबंदित अधिकारी तक पहुँचाने की ववस्ता की गई है इससे रोगों पर प्रभावी नियंतरन की प्रक्रिया का क्रियान वेन संबब होगा शीतकाल समाफ्त होने के बाद प्रायरू वेक्टर जनित रोग और मौस में बढ़ने लगती है मुख्य सचीव के निरदेश पर लोग स्वास्त एवं परिवार का लियान विभाग ने आगामी महीनों में बिमारियों की रोगताम कारियोजना पर हमल शुरू किया है समीक्षा में राजय के 64 विकासखंड में मलेरिया के प्रक्रणों की ज्यादा संख्या पाये जाने पर विशेश कारियोजना संचालित होगी प्रक्रणुक सच्चिव स्वास्त की अध्यक्षता में राजय टास्क फोस्त की बैठक में मलेरिया प्रौवित एलाकों में इन्हें अंतरन के लिए आवशेश की होजना को अंतिम रूप दिया गया इसमें रोक के उपचार, रोकताम, औश्रदियों के उपलब दता और कंट्रोल रूम के माध्यम से प्रतिते मॉनिटरिंग और प्रबंधन एकाईयों की ओर से ग्राम इस्तर तक मॉनिटरिंग शामिल है इस बुलिटिन में फिलाल इतना ही बागी खबरों के लिए देखते हैं, MSTV, नमस्कार